Jai Hind, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। इस स्पर्श में कोई शिकायत डालनी है आपको पेंशन से संबंधित, आपकी ग्रेचुटी से संबंधित, आपकी पेंशन में कोई डिडक्शन हो रहा है गलत उससे संबंधित, या फिर आपने कम्यूटेशन अप्लाई किया था आपको कम्यूटेशन नहीं मिला है, किसी भी प्रकार की आपको Grievance डालनी है तो आपको सबसे पहले स्पर्श में लॉगिन करना है। और लॉगिन करने के बाद ऑप्शन में जाना है, ऑप्शन में आपको Grievance के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप Grievance के ऊपर क्लिक करेंगे आपकी पर्सनल जानकारियां आपको यहाँ पे दिखाई देगी और नीचे ही आपको Grievance रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिखाई देगा, जहाँ पे आपको सबसे पहले Grievance की कैटेगरी को सेलेक्ट करना है कि ये आपके पेमेंट से रिलेटेड है या फिर कोई दूसरी है। यदि पेमेंट रिलेटेड आप क्लिक करते हैं तो आपको जो इश्यू है एलिमेंट्स ऑफ पेंशन से है या elements not sanction in pension से है या फिर आपका कोई डिडक्शन हो रहा है उससे संबंधित है, वो सेलेक्ट करना है। और यदि आपकी दूसरी कोई Grievance है तो आपको अदर में क्लिक करना है। तो हमें जैसे कि यहाँ पे Grievance डालना है कि कम्यूटेशन नहीं मिला है, 50% कम्यूटेशन के लिए रिटायरमेंट के टाइम पे अप्लाई किया था लेकिन मिला नहीं है, तो अदर में क्लिक करने के बाद यहाँ पे कमेंट में आपको पूरी जानकारी डाल देनी है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कमेंट में my Sparsh PPO number so and so, during retirement I had applied for commutation of pension for 50% but commutation has not yet been released by PCDA pension Prayagraj. Commutation form from unit concerned is enclosed. Please release 50% commutation to me at the earliest. Also my Sparsh PPO number not generated. Please generate the same and upload in Sparsh so that I can download the same. यहाँ पे आपने देखा कि Grievance एक ही है लेकिन उसमें दो मुद्दे हैं, एक तो कम्यूटेशन नहीं मिला उससे जुड़ा और दूसरा यहाँ पे स्पर्श का कोरिजेंडम पीपीओ जनरेट नहीं हुआ, अपलोड नहीं हुआ स्पर्श प्रोफाइल में, उससे जुड़ी हुई। यहाँ कम्यूटेशन नहीं मिला तो साथ में आपको जो कम्यूटेशन का फॉर्म पेंशन डॉक्यूमेंट के साथ में लगा है वो अपनी यूनिट से मांगना है और उसको यहाँ पे पीडीएफ बना के अटैच करना है, जो कि इसमें लिखा हुआ भी है। तो इससे पहले यदि आपने Grievance इसी से संबंधित डाल रखी है तो उसका नंबर यहाँ पे डालना है और अपलोड डॉक्यूमेंट में चूज फाइल क्लिक करते हुए और जहाँ पे आपकी पीडीएफ है कम्यूटेशन फॉर्म की उसको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि डॉक्यूमेंट है आपका, तो डॉक्यूमेंट जैसे सेलेक्ट करेंगे तो नाम आएगा जो आपने फॉर्म बना रखा है, उसको क्लिक करके यहाँ से अटैच कर लेना है। हमने फाइल को सेलेक्ट कर दिया और फाइल यहाँ पे अटैच हो चुकी है, जिसको आप देख भी सकते हैं कि कोई गलत डॉक्यूमेंट को तो अटैच नहीं हुआ है। ये कार्रवाई करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक करना है, जहाँ पे लिखा आएगा do you want to submit, तो आपको यहाँ पे सेव के ऊपर, तो इस प्रकार आपकी Grievance स्पर्श में रजिस्टर हो जाएगी और एक आपको ट्रैक नंबर मिल जाएगा जिसको आप यहाँ पे ट्रैक स्टेटस में जाके चेक कर सकते हैं। तो ये थी स्पर्श में Grievance रजिस्टर करने की पूरी प्रोसेस। और ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल पर नए हो तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें। Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.